आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे fried fish कैसे बना सकते हैं। ये बिल्कुल बाज़ार में जो आप लाते हैं Fish Fry, ये वही है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप ये एग्जैक्ट स्टेप्स अगर फॉलो करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनेगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर शेयर कीजिएगा फेसबुक और Instagram page Kashmir food fusion पे। Ingreadients में हमने यूज़ की है Boneless Fish आधा किलो, ये देखिए, और इसको इस तरीके से क्यूब्स में काटा है। आप अपने रिक्वायर्ड साइज़ में इसको काट सकते हैं। साथ में हमने यूज़ किए हैं यहाँ पे टू एग्स ज़ुठूल। फिर यूज़ किया है हमने यहाँ पे Rice Flour, तुमलो ओट, मगर याद रखिए ये पंजाब तुमलो ओट है, कश्मीरी वाला नहीं। फिर यूज़ किया हमने Gram Flour या Besan। Mustard Oil यूज़ किया है हमने कशुर तेल कुकिंग के लिए। Red Chilli Powder, वज़ल मरचवांगन, Salt, नून, Turmeric लेदर, Garam Masala पाउडर ये आपको बाज़ार से मिल जाएगा, काफ़ी टेस्ट देता है ये। फिर इसमें लिया हमने Corriander Powder या दानवल पाउडर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, दगित अदरक तुरहन, विनेगर, सिरका, कोक्सकोम फ्लावर, ये बिल्कुल नेचुरल है, कामिंग काउंटी की तरफ से माबुल होता है ना फ्लावर, उसका एक्सट्रैक्ट है ये, बिल्कुल नेचुरल है ये। सबसे पहले हमने लिए Fish एक बोल में, इसमें डाल देंगे हम जिंजर गार्लिक पेस्ट एक छोटी चम्मच, ये देखिए। फिर इसके बाद डाल देंगे हम लाल मिर्च दो छोटी चम्मच। आप स्पाइसेस जो है कितना डालना है उसके लिए केयरफुल रहिएगा, अदरवाइज़ recipe तो आसान है। फिर डाल देंगे हम इसमें हल्दी आधी छोटी चम्मच। फिर जाएगा इसमें Corriander Powder या दानवल पाउडर दो छोटी चम्मच, धनिया का पाउडर होता है ये। फिर यूज़ किया हमने Garam Masala पाउडर एक छोटी चम्मच। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट करेंगे। फिर डाल देंगे हम इसमें Besan दो छोटी चम्मच, Gram Flour और Rice Flour या चावल का आटा तीन छोटी चम्मच। जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ ये पंजाब तुमलो ओट है, कश्मीरी वाला नहीं। फिर विनेगर या सिरका कहते हैं इसको कश्मीरी में, दो छोटी चम्मच। अब इसमें हम डाल रहे हैं ये Food Colour के लिए कोक्सकोम का नेचुरल कलर, मावुल जो फ्लावर होता है उसका एक्सट्रैक्ट बनाया गया है, ये बिल्कुल नेचुरल है हंड्रेड परसेंट। ये हम डाल रहे हैं आधी छोटी चम्मच तक। फिर अंडा पहले हम एक डाल देंगे, थोड़ा सा मिक्स करेंगे अब हम सारे Ingreadients को, उसके बाद दूसरा डाल देंगे।
तो ये देखिए, आपको सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना है ताकि फ़िश पे अच्छे तरीके से वो कोट हो जाए। इसके बाद हम दूसरा अंडा डाल देंगे और अच्छे से आप प्रॉपरली आपको मिक्स करना है स्पाइसेस को और कोट करना है सारे फ़िश के पीसेस पे। ये देखिए, लम्प्स वगैरह नहीं होने चाहिए, अच्छे से कोट करना है। तो ये रखेंगे हम ऐसे ही जब तक कि हम ऑयल डाल देंगे पैन में और जब वो गर्म हो जाएगा फिर इसमें हम डाल देंगे ये जो हमने फ़िश मैरिनेट की है वो, और उसको fry करेंगे। ऑयल गर्म होना चाहिए स्टार्ट में, फिर आप मीडियम या लो कर सकते हैं इन बिटवीन, लेकिन स्टार्ट में ये गर्म होना चाहिए ताकि ये टूटे ना। फिर कर देंगे आप मीडियम या लो इसको ताकि अंदर से भी अच्छे से ये fry हो जाए। फिर निकाल के रख देंगे हम और इसको हम सेकंड fry भी करना है। हमेशा जब भी बाज़ार से आप लाएंगे fried fish या कोई भी फ्रिटर पकौड़ा कुछ भी, उसको दोबारा भी fry किया जाता है। और बीच में fry करने से पहले हम इसको इस तरीके से प्रेस कर रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाती हैं ऑयल में fry करके, तो इस तरीके से प्रेस करने से ये फिर ठीक रहती हैं। अब हम सेकंड fry के लिए पहले ऑयल बहुत गर्म करेंगे, फिर डाल देंगे इसमें सारी fried fish एक साथ या दो बैच में डाल सकते हैं और आप इसको fry करेंगे अच्छे से। अब ये क्रिस्पी बन जाएगी इससे और प्रॉपरली fry हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप बाज़ार में जो मिलता है आपको fried fish उस वो बना सकते हैं घर पे। काफ़ी टेस्टी बनती है, इजी भी है recipe. बस इतना करना है आपको कि इंग्रेडिएंट्स कितने डालने हैं, क्वांटिटी उसका ख्याल रखना है और कैसे करने हैं fry वो ख्याल रखना है। तो ये बहुत आसान स्टेप्स में हमने आपको दिखाया कि आप घर पे fried fish कैसे बना सकते हैं। आप ये recipe ज़रूर ट्राई करके हमें अपना फीडबैक सेंड कीजिएगा।